नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसे कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि आज के इस वीडियो में मैं आपको आज 10 जून 2024 की हिमाचल प्रदेश की शाम पाँच बजे की टॉप टेन ताज़ा खबरों की जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं शुरू करते हैं शाम पाँच बजे की टॉप टेन ताज़ा खबरें। तो देख सकते हैं शाम की पहली ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ है। एचआरटीसी इलेक्ट्रिक की एचआरटीसी को इलेक्ट्रिक बसों के लिए तीन सौ सत्ताईस करोड़ का बजट, 50 टेंपो ट्रैवलर खरीदे जाएंगे। सुक्खू ने कहा कि यात्रियों की सुविधा के लिए निगम की ओर से 25 नई वॉल्वो बसें तथा 50 टेंपो ट्रैवलर खरीदे जाएंगे। इसके अतिरिक्त निगम के बेड़े में इलेक्ट्रिक बसें शामिल की जाएंगी, जिनकी खरीद के लिए प्रक्रिया जारी है। सीपीएस की नियुक्तियों के कानूनी दर्जे पर अगली सुनवाई 13 जून को। हिमाचल प्रदेश हाईकोर्ट में मुख्य संसदीय सचिव की नियुक्तियों को चुनौती देने वाली पीपल फॉर रिस्पॉन्सिबल गवर्नेंस संस्था की याचिका पर अब 13 जून को सुनवाई होगी। हिमाचल में विधानसभा की तीन सीटों के लिए उपचुनाव का शेड्यूल जारी। हिमाचल लोकसभा चुनाव व विधानसभा की छह सीटों के उपचुनाव के नतीजे घोषित होते ही अब हिमाचल में तीन विधानसभा सीटों के लिए उपचुनाव होंगे। निर्वाचन आयोग ने इसका शेड्यूल जारी कर दिया है। प्रदेश में निर्दलीय विधायकों के इस्तीफे से खाली हुई देहरा, नालागढ़ और हमीरपुर विधानसभा सीट के लिए उपचुनाव होने हैं। हिमाचल में एक सप्ताह तक मौसम साफ, कई भागों में तीन दिन हीट वेव चलने का अलर्ट। हिमाचल प्रदेश के मैदानी व कम ऊंचाई वाले क्षेत्रों में हीट वेव चलने का येलो अलर्ट जारी हुआ है। नौतोड़ भूमि के आवंटन के लिए सरकार ने राज्यपाल से किया आग्रह। हिमाचल सरकार ने राज्यपाल से हिमाचल में लागू वन संरक्षण अधिनियम से छूट देने का आग्रह किया है। जनजातीय विकास मंत्री जगत सिंह नेगी ने बताया कि साल 2017 में जब भाजपा सरकार सत्ता में आई, उस समय 2018 में मात्र एक ही केस नौतोड़ का मंजूर किया गया। हिमाचल में लोकमित्र केंद्रों में हिमकेयर कार्ड बनाने की प्रक्रिया शुरू। हिमाचल प्रदेश में हिमकेयर कार्ड बनाने की प्रक्रिया शुरू हो गई है। लोकसभा चुनाव और विधानसभा उपचुनाव के चलते प्रदेश में प्रक्रिया बंद थी। आचार संहिता हटने के बाद स्वास्थ्य कार्ड बनाने के लिए पोर्टल को खोल दिया है। स्वास्थ्य विभाग ने यह दावा किया है, बीते दो महीने से कार्ड नहीं बने बन रहे थे। विक्रमादित्य सिंह बोले, मंडी के विकास के लिए कंगना रनौत के साथ चलेंगे। विक्रमादित्य सिंह ने कहा कि हार के बाद पहली बार मंडी का दौरा किया। इस दौरान उन्होंने अधिकारियों से विकास कार्यों को लेकर चर्चा की। मोहटली में चीते के साथ युवक गिरफ्तार, तस्वीरें आप देख सकते हैं। एचआरटीसी को आगामी सप्ताह मिलेंगे तीन सौ सत्तावन नए कंडक्टर, विभिन्न डिपुओं में होगी तैनाती। तो दोस्तों, ये थी हिमाचल प्रदेश की शाम पाँच बजे की सभी टॉप टेन ताज़ा खबरें। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद। जय हिंद। जय।